नमस्कार आप लाइफ सिटीज देख रहे हैं मैं हूँ गरिमा भारती बिहार के लिए अच्छी खबर है कोरुना संक्रमित मरीजों में से 73.48 फीसिदी पॉजिटिव मरीज अब तक कोरुना संक्रमित को मात दे चुके हैं संक्रमित में अगर बात करें तो 80,000 से कहीं जादा बीते 24 घंटे में भी 4,000 से अधिक मरीज ठीक हुए हैं हम आपको विस्तार से बताते हैं कि यह मरीज किन-किन जिलों से थे और इनकी संक्रमित कितनी है 4,034 पॉजिटिव मरीज बीते 24 घंटे में ठीक हुए जिनमें पटना के 599, भागलपूर के 126, मुजफरपूर के 107, गया जिलिस से 91, नालंदा से 149, सिवान से 65, रोतास से 145, बेगुसराय से 165, नवादा से 24, पश्चवी चंपारन से 124, सारन से 141, मुंगेर जिले से 66 समस्तिपूर से 161, भूजपूर से 105, खगडिया से 65, पूर्वी चंपारन से 144 पॉजिटिव मरीज बीते 24 घंटे में ठीक हो पाए हैं, मदुबनी जिले से 125 लोगों ने संक्रमन को मात दी हैं, वैशाली से 169 पॉजिटिव मरीज ठीक हुए हैं, गोपाल गन से 64, पूर्ण के 175 पॉजिटिव मरीजों ने संक्रमन को मात दी हैं, बकसर जिले से 124 लोग ठीक हुए हैं, दर्भंगा से 57 पॉजिटिव मरीज ठीक हुए हैं, लकी सराय से 49, सुपाल से 99, औरंगाबाद से 60, जमुई जिले से 32 लोग ठीक हुए हैं, मध्यपुरा के 81 पॉजिटिव में ठीक हो पाए हैं, सहरसा जिले से 100 लोग संक्रमन मुक्त हुए हैं, बाका से 55, किशनगंद से 20, शेकपुरा से 112, सीता मरीज से 111 पॉजिटिव मरीज ठीक हुए हैं, अरवल से 36, कैमूर जिले से 54, अरड़िया से 110, और शिभर जिले से 28 पॉजिटिव मरीज बीते 24 में ठीक हुए हैं, कुल मिलाकर 4,034, कोरोना पॉजिटिव मरीजों ने संक्रमन को माद दी हैं, जिसके बाद ठीक हुए कुल मरीजों का आंकड़ा अब 874 हो गया है, बिहार में कनफॉर्मड मामले 1,9,875 हैं, 558 लोगों की मौत संक्रमन के कारण अब तक हो चुकी है, अक आप को बता दें कि बीते 24 घंटे में बिहार में 1,12,781 टेस्ट्यूब सैंपल की जाच हुई है, तो बिहार में 73 फीसदी से ज्यादा पॉजिटिव मरीज अब तक ठीक हो चुके हैं, 80,000 से ज्यादा संक्रमित मरीजों ने कोरोना को माद दी है, बीते 24 घंटे में ही 4,000 से ज्यादा लोग ठीक हो पाए हैं, आप Life Cities के साथ बने रहें, हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और साथी साथ लेतिस्ट अबडेट्स के लिए Facebook पेज को लाइक करना बिलकुल न भूले, धन्यवाद